Electricity lecture three, charge and coulomb. पिछले लेक्चर में कूलम के बारे में उतना डिटेल्स नहीं बताया गया था, तो इस लेक्चर में मैंने सारे इंक्लूड्स कर लिए हैं। चार्ज को एब्रीविएट किया जाता है और सिंबलाइज्ड किया जाता है कैपिटल क्यू के रूप में। कूलम चार्ज का एसआई यूनिट होता है और कूलम को कैपिटल सी के सिंबल से हम जानते हैं। वन कूलम चार्ज में six point two four into ten to the power eighteen number of electrons होते हैं। एक कूलम चार्ज में इतने इलेक्ट्रॉन्स, तो एक इलेक्ट्रॉन्स में कितने हो जाएंगे, एक बटा six point two four into ten to the power eighteen, जिसका वैल्यू निकलेगा one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो सिंपली मैथमेटिकली जो एक इलेक्ट्रॉन्स पे चार्ज हम निकाल सकते हैं, क्योंकि एक कूलम पे इतने चार्ज होते हैं तो एक इलेक्ट्रॉन्स पे एक बटा उतना। तो इस वैल्यू से हमें पता चल गया कि एक इलेक्ट्रॉन्स में इतने चार्ज होते हैं। उनको इलेक्ट्रॉन्स पे जो चार्ज होते हैं ना, नेगेटिव चार्ज कहा जाता है। तो negative charge one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो उसी तरह प्रोटॉन पे सेम चार्ज होंगे लेकिन उन्हें पॉजिटिव चार्ज कहेंगे। इलेक्ट्रॉन पे जो होंगे वो नेगेटिव चार्ज होंगे, negative one point six into ten to power minus nineteen. अगर नेगेटिव लिख दिए हैं तो उसमें माइनस नहीं डालना है, और पॉजिटिव लिख दिए इसलिए हम प्लस नहीं देना है। तो ऐसे भी प्लस में, प्लस के लिए सबसे आगे सिंबल देना ज़रूरी नहीं होता है, कुछ नहीं होता है किसी नंबर सबसे आगे वाले नंबर पे तो प्लस ही होता है। तो करंट एंड ampere, अब करंट एंड ampere क्या है ये देखते हैं। करंट, इलेक्ट्रिक करंट को सिंबलाइज्ड किया जाता है कैपिटल I के द्वारा। इसका एसआई यूनिट्स ampere होता है, जिसे कैपिटल ए से हम लिखते हैं। करंट एक और तरीके से डिफाइन किया गया है। एक तरीका था कि flowing of charges is called current, तो यहाँ पर दूसरे तरीके से लिखा हूँ कि rate of flowing of charges. तो रेट मतलब हो जाता है समय से भाग, तो इसलिए करंट I बराबर हो जाएगा कैपिटल क्यू बटा स्मॉल टी। तो एक ampere करंट अगर है तो इसका मतलब एक कूलम बटा एक सेकेंड, यहाँ गलती से टी लिखा गया है, वन कूलम बटा वन टी, तो यहाँ पे एस देना है, स्मॉल एस। तो एक कूलम चार्ज को हम इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं कि वह क्वांटिटी ऑफ चार्ज जो कि फ्लो हो रहा है किसी पॉइंट से, पॉइंट के थ्रू, और उस पॉइंट पे एक ampere current, steady current flow हो।